अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि क्यों जो है कि कोई बाल बड़ा नज़र आ रहा है, कोई बाल जो है कि छोटा नज़र आ रहा है। अभी का ये पिक्चर आप दोस्तों देख सकते हैं कि मेरा किस तरह का अभी का कंडीशन है, जबकि मैं इसको जीरो साइज़ का कर चुका हूँ। और अभी आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, कोई बाल जो है कि बहुत बड़ा बड़ा नज़र आ रहा है और कोई बाल उससे थोड़ा छोटा नज़र आ रहा है, कोई मोटा नज़र आ रहा है और जो कोई पतला नज़र आ रहा है और कोई बिल्कुल ही छोटा नज़र आ रहा है। उससे पहले दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको ये पिक्चर दिखा देता हूँ। ये शुरू का पिक्चर है जब मैं जो कि Neo hair lotion ये इस्तेमाल भी नहीं किया था, उस टाइम का ये कंडीशन है दोस्तों, इस टाइम का ये पिक्चर है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं बस दो चार बाल नज़र आ रहा है, बाकी बिल्कुल जो है कि प्लेन नज़र आ रहा है, बिल्कुल स्किन नज़र आ रहा है और स्किन जो कि पीलापन नज़र आ रहा है। ये स्किन दोस्तों ऐसा पीलापन नज़र आ रहा है जैसे कि इस स्किन में कोई ख़ास ब्लड सर्कुलेशन नहीं है और स्किन पे में जो है कि बालों का पोर्स भी नज़र नहीं आ रहा है, जहाँ से बाल निकलता है जिसको फॉलिकल कहता है दोस्तों। और अभी का कंडीशन दोस्तों ये देख सकते हैं कि सेव करने के बाद जीरो साइज़ का मैं ट्रिमर लगा लेने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरह का भी मेरा स्किन नज़र आ रहा, कुछ पहले से बहुत हेल्थी नज़र आ रहा और जो है कि हर जगह फॉलिकल्स आपको नज़र आ रहा होगा। चलिए दोस्तों आपको ये पिक्चर दिखा देता हूँ, इसमें आप जूम करके आपको मैं दिखा देता हूँ। इसमें जो है कि कोई बाल बड़ा नज़र आ रहा है, कोई बाल थोड़ा छोटा नज़र आ रहा है, कोई बाल उससे भी छोटा नज़र आ रहा है और कोई बाल जो है कि पतला नज़र आ रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है दोस्तों, चलिए बारीकी से जानते हैं। जो बाल दोस्तों मोटा और थोड़ा लंबा नज़र आ रहा है वही बाल है दोस्तों जो पहले का बाल था, यानी कि जो बाल पे DHT असर नहीं कर रहा था, जो बाल यानी कि बचा हुआ था यह पूरा मैदान में दोस्तों दो चार दस बाल जो बचा हुआ था वो ये मोटा बाल है जिसको जो कि DHT उतना असर नहीं कर पाया और वो बाल जो कि अपना ओरिजिनल कंडीशन में रहा, यानी कि वो बाल ना ही थिन हुआ, ना ही पतला हुआ, ना ही बाल जो है कि अपना ग्रोथ से पीछे हटा, वो अपना जो रेगुलर ग्रोथ जो होता है नॉर्मल बाल का उस ग्रोथ पे है। अब दोस्तों तो बाकी ये सब बाल जो छोटा नज़र आ रहा है, जो पतला नज़र आ रहा है, जो कि शॉर्ट नज़र आ रहा है, ये सब कौन सा बाल है दोस्तों? जो लंबा और मोटा और जो है कि थिक बाल नज़र आ रहा है वो बाल छोड़ के जो बाकी दोस्तों उससे थोड़ा सा छोटा, उससे थोड़ा सा पतला और जो है कि बाल नज़र आ रहा है, ये सब दोस्तों डर्मा रोलर और Neo hair lotion की वजह से जो रूट बचा हुआ था, जो फॉलिकल्स बचा हुआ था, उससे जो ग्रो हुआ है दोस्तों वही सब बाल है। अब यहाँ पे दोस्तों सवाल आता है, ये बाल मोटा है, मान के चलिए पुराना बाल है, तो ये बाल मोटा क्यों नहीं है या फिर ये बाल इसके बराबर क्यों नहीं है? तो दोस्तों आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि ये बाल जो नया आ रहा है ये बाल DHT इफेक्ट करता है, इस बाल को DHT से लड़ते हुए ये बाल निकल रहा है और इसका ग्रोथ जो है कि बहुत ही स्लो है।
और Neo hair lotion दोस्तों ये DHT को ब्लॉक करता है। हम लोग जो कि आर्टिफिशियल ब्लड सर्कुलेशन और यहाँ पे न्यूट्रिएंट्स जो है कि हमारा ब्लड से सप्लाई हो बोल के हम लोग डर्मा रोलर इस्तेमाल करते हैं, जिसके वजह से दोस्तों बाल जो कि फिर से नया बाल निकलना स्टार्ट हो जाता है और जो कि Neo hair lotion की वजह से हमारा बाल ग्रो होता है। मगर दोस्तों ये होता क्या है कि ये बाल छोटा होता है और ये बाल जो है कि पतला होता है और इस बाल का जड़ उतना डीप में नहीं होता है। ये नया होने की वजह से और जो कि DHT इफेक्टेड होने की वजह से इसका जड़ उतना डीप नहीं हो पाता है, जिसका वजह से ये ग्रोथ बिल्कुल स्लो होता है और ये मोटा नहीं हो पाता है। आप सभी को पता होगा दोस्तों, जिस पौधा का जड़ जो है कि जितना फैला हुआ होता है वो पौधा उतना ही मोटा होता है, उतना ही स्ट्रॉन्ग होता है। जिस पौधा का दोस्तों जड़ जो है कि बिल्कुल पतला होता है वो पौधा भी बिल्कुल पतला ही होता है और बहुत ही थिन होता है, यानी कि कमज़ोर होता है। तो ये जो नया बाल आ रहा है दोस्तों, इसका जो है कि जड़ भी उतना डीप नहीं है, ये सही से न्यूट्रिएंट्स नहीं ले पा रहा है और इसको जो कि DHT इफेक्टेड करता है। आप सभी को दोस्तों अगर पता नहीं है तो आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि 70-75% लोगों में ही ये Neo hair lotion इफ़ेक्टिव तरीका से जो कि असर करता है, यानी कि उसको ढंग से बाल बिल्कुल फास्ट में तीन महीने के अंदर बाल ग्रोथ भी हो जाता है और मोटा भी हो जाता है। बाकी 20-25% लोगों में दोस्तों बहुत ही स्लो असर करता है, बहुत ही स्लो ग्रोथ होता है। बहुत सारे लोग दोस्तों कमेंट करते हैं, पॉजिटिव कमेंट भी करते हैं और नेगेटिव कमेंट करते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं तीन महीने के अंदर जो कि हमारा बहुत अच्छा खासा बाल आ गया, और बहुत सारे लोग कहते हैं पाँच छः महीना में भी मेरा पूरा बाल नहीं आया और जो कि बाल बहुत ही थिन है। तो 20-25% लोगों में दोस्तों मैं भी एक हूँ, क्योंकि मेरा भी उतना इफेक्टिव रिजल्ट नहीं आया। तकरीबन आठ महीना इस्तेमाल हो चुका है और ये मेरा पाँचवा बोतल चल रहा है और ये मेरा दोस्तों पाँचवा बोतल स्टार्ट हुआ है। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को पता चल गया होगा क्यों कोई बाल जो है कि मोटा होता है, कोई बाल जो है कि पतला होता है, इसका पीछे का रीज़न क्या है दोस्तों। और ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ इसी तरह के नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, गुड बाय, टेक केयर।